मिना साब आपका स्वागत करते हैं और कोविड-19 का संकट तो खैर आप हमारे से निरंतर जुड़े हैं लगातार संकट के समय आते रहे हैं लेकिन कुछ सितियां ऐसी सुनाई पड़ रहे हैं कि धीरे धीरे अब जो एक सेंचुरी पार हो रही थी उदैपूर में कि वो सौ से सभी लोग लगबग करने लग गए हैं जैसे साधी व्याव हो मोत मरण हो और भी कई तरके ओकेजन हो उसमें जो जित्ती संख्या सरकार ने निधारित कर रही है उससे कम लोग उसमें सम्मिलित होते हैं तो निश्यत रूप से भीड़ बार जाला नहीं होती है भीड़ बार हो रहे हैं साब्चेत हो रहे हैं जागरूप हो रहे हैं इस से ये लगता है कि अभी दिरे दिरे जो संक्रमितों की संक्या है लेक्सिटी उदेपुर में कम होती जा रही है हमारे महमान है हमारे अपने सांसद अरजुनलार मीना मिना साब अभी तक जो उदेपुर और खास ज्यादा नहीं है तो इसका श्रे सबको जाता है लेकिन स्वास से सुईधाओं में क्या-क्या चीज़ें जो अत्रिक रूप से की गई और क्या-क्या ऐसी है जो संभाग में की जानी चाहिए देखे मैं स्वास विभाग के तमाम अधिकारियों को सीमेचो जोन डिरेक्टर उनके सभी डॉक्टर्स हमारे मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल उनके अधिक्षक और तमाम नर्सिंग इस विभाग से जुड़े हुए अधिकारी करमचारी और पेरा मेडिकल स्टाप को मैं किया है उनको वेवार किया है उनको साब्चेत किया है इससे हमारे उदेवपूर लेक सिटी में कुराना के पैसेंट की संख्या देरे देरे अब कम होती जारी है और हमारी जो मृत्युदर है वो बहुत कम है नकेवल उदेवपूर में पूरे राजस्थान में भी मृत्यु हो चुके हैं और आने वाले समय में जब तक कोराना की वेक्सिन कोई नहीं आ जाती है कोई दबाई नहीं आ जाती है तब तक मैं सुरताओं से भी निवेदन करना चाहूंगा मैं सभी लेक्सिटिवाशियों से निवेदन करना चाहूंगा कि जब तक कोई दबाई नहीं आ जा रार्मीना, विनासाब हमने अब तक जो कारिय किया वो तो ठीक है लेकिन अब सरदी का समय है और सरदी के समय में कहा जाता है कि कोई भी वाइरस होता है उसका प्रचार प्रसार कुछ ज्यादा होता है और विवहा भी हो रहे हैं और विवहा हो में चाहे उसकी limited संखिया हो लेकिन एक तरह से काफी लोगों मिल रहे हैं इन तमाम लोगों को क्या कहेंगे और सर्दी में बाद में क्या-क्या चीजें हास नौर पर हमारे संभाग के लोग आप की उन कोanız ला होगी वैसे वैसे तो खाने पिने की जो मोसम होता है वो सर्दिकाई होता है तो मैं तो यह कहूंगा कि आप बहुत अच्छा खाईएगा पोश्टी काहर सेवन करिएगा लीजिएगा और खुब अच्छी तरह से रहिएगा और कोराना यह इस वेश्विक महामारी की जो गाइड लाइन है जब तक वेक्सिन नहीं आ जाते है तब तक उसकी फूर्ण रूप से पालना करते रहिएगा बीड़ बाड़ वाले इलाके में नहीं जाए मास हमेशा लगा के रखिएगा सोसल डिश्टेशन की पालना करते रहिए और समय समय पर हर एक गंटे में हाथ साबून से हाथ दोत इन बाते हैं वो हमेशा हमें उसका उभ्योग करते रहना है बहुत सारे लोगों में जग्यासा भी होती है कि वो कैसे लाइन में लगेंगे क्या उन्हें आधार कार्ड के माद्यम से ये वैक्सीन मिलेगा कब मिलेगा कैसे मिलेगा थोड़ा सा आप हमारी लोगसभा के सदसे हैं तमाम उदेपुर वासियों को बताएं कि क्या वैक्सीन की कैस्सिती है और उसके बाद अगर आएगा तो क्या प्रक्रिया होगी। चंता कर फ्यू लोकडाउन फिर लोकडाउन के बाद उनको किस तरह से जो वैक्सीन तियार हो रहे है तीनों लेब में एंदाबाद, आंदरापर देश और तीनों लेबों में पूने में तीनों जगह जाकर खुद ने वेग्यानिकों के साथ चर्चा करके खुद को लेब ने प्रेक्टिकल लेब में देखा वेग्यानी को उस रात चर्चा करी और उनको होसला बढ़ाया उनका होसला अब जाई किया कि देश का परदानमंत्री आपके साथ है आप जो काम कर रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं उनकी सराना की उनको प्रुसाहन दिय इस से यह साबित होता है कि हमारे देश के परदानमंत्री इस बीमारी के परती इस वेश्विक महामारी के परती कित्त सर्जक है किस रूप में वो देश के परदान सेवक बनके पूरी देश की जंता की सेवा करना चाते हैं और मैं चुकी में देश की पार्लियामेंट में स् बेठक करते रहते हैं तो यह हमारी डेस में वेक्सिन आने वाली है वो पूरी दुनिया को इंतजार दुनिया के लोग अनेक कंट्री के लोग ये इंजिजार कर रहे हैं कि भारत देश की जो वेक्सिन आईगी वो ज़्यादा कारगर होगी अच्छे शाबित होगी और वो कोराना वेस्विक महामारी को निजाद दिलाने में महत्पूर्ण विम्मिका अधा करेगी साथ साथ मौधे ये उमीद कब तक लोग करें मैं समझता हो कि तीसरी ट्रायल अभी चल रही है तो जैसे ही तीसरी ट्रायल कंप्लीट हो जाएगी तो मैं ये दो तीन महीने में ये नया साल जो आएगा ये हम सब लोगों के लिए बारतवाशियों के लिए एक खुश्री का प खुशी के और जितने भी इस मानव जीवन में जो काम होते हैं वो एक तरसे ठेहर गए हैं ये ठेहरे हैं काम वापस चालू होने के आने वाले नए साल में हमको बहुत बड़ा सोगात मिलने वाली है और आपने देखा होगा देश विश्व के आने कंट्रियों ने तो वेक् सिन मिलेगी आकाश्वणी उदेपूर में हमारे मेमान है हमारे सांसद अरजुनलाल मिना मिना साब जाते जाते तमाम लिसनर्स को क्या मैसेज देंगे सभी सुरताओं को मैं नए साल की बहुत-बहुत सुबकामना देना चाहूंगा दोजार इकिस आप सब के लिए क्योंकि मुझे मालूम है कि दोजार बीस आपके लिए बहुत कस्दाई रहा है क्योंकि एक वेस्विक महामारी नकेवल देश में दुनिया में कोराना वेस्व के रूप में भी चुकाई है हमारे सारे जीवन के काम कम करने पड़े और हमें हर इनसान को कई तरह की समस्या का सामना करना पड़ा उमीद करता हूं कि 2021 लेक्सिटिवासियों के लिए और हमारे पूरे राज्य के लिए और पूरे देश के लोगों के लिए खुशाली वरा ह होगा और मंगल महीं होगा और हमें एक सोगहात मिलने वाली है कि कोराना वेक्सिन हमें 2021 में प्राप्त होगी और हम सब सुखी रहेंगे सुखी जीवन बिताएंगे संसत मुदे आप कहने देशा अभार